दोस्तों, इस कहानी में कुछ मजदूर गुफा खोदते वक्त एक सोए हुए राक्षस को जगा देते हैं, जिसके बाद पूरी दुनिया खतरे में आ जाती है। तो कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की इस वीडियो में। कहानी के शुरुआत में नोरा नाम की लड़की को दिखाया जाता है, जो अपने पिता के साथ पहाड़ पर चढ़ रही होती है। वहां ऊपर पहुंचने के बाद उसके पिता नोरा को सबसे ऊंचे पहाड़ दिखाते हैं और उसको बताते हैं कि आज भी हमारी इस दुनिया में ट्रोल्स हैं जो इंसानों से छुप कर रहते हैं। दरअसल उसके पिता नोरा को कुछ दिन पहले ट्रोल्स की कहानी सुनाई थी, जो तेरह ट्रोल्स एक दिन जश्न में गए थे, जहां पर उन्होंने बहुत ज्यादा पी रखी थी, जिसके बाद वो घर आते समय सूरज की रोशनी में आ गए थे, जिसकी वजह से वो पत्थर बन जाते हैं। उसके पिता बताते हैं कि ये वही ट्रोल्स हैं जो पत्थर बन गए हैं, जिस पर नोरा को यकीन नहीं होता है और कहती है, ये ट्रोल्स दिखते क्यों नहीं? पर उसके पिता बताते हैं कि तुम्हें अपनी मन की आंखों से देखना होगा। पर जैसे ही वो अपने मन की आंखों से देखती है तो वहाँ पर बहुत सारे चेहरे दिखाई देते हैं जो बहुत ही डरावने होते हैं, जिन्हें देखने के बाद नोरा को यकीन हो जाता है। इसके बाद 20 साल पर कहानी शुरू होती है और हमें एक टनल को दिखाया जाता है जहां पर बहुत सारे मजदूर काम कर रहे होते हैं। ये लोग इस गुफा को जल्द से खोदने के लिए यहाँ पर बम ब्लास्ट करते हैं, जिसके बाद सभी लोग अंदर जाते हैं। पर तभी उनकी तरफ कोई बड़ी सी चीज आती है, जिसे देखकर सभी लोग डर के वहां से भाग जाते हैं। इस सभी मामले को जानने के बाद वहां के मिलिट्री कमांडर एक मीटिंग रखते हैं, जहां पर कुछ साइंटिस्ट और नोरा को भी बुलाया जाता है। दरअसल ये वही नोरा है जो अब पहले से बड़ी हो चुकी है और वो एक वैज्ञानिक है जो पुराने जीवों की हड्डियां खोजती है। वहां पर नोरा को टनल के आसपास के वीडियोस दिखाए जाते हैं, जिन्हें देखने के बाद नोरा उन सबको बताती है कि ये तो किसी के फुटप्रिंट्स हैं, जिस पर कुछ साइंटिस्ट नोरा पर हंसने लगते हैं। तभी वहां पर एक लड़की आती है और बताती है कि मैंने वहां के कुछ लोगों के मोबाइल फोन हैक किए हैं, जिनमें कुछ वीडियो हैं, और जब वो वीडियो प्ले होता है तो ये लोग उसमें एक राक्षस को देखते हैं जो सीधा पहाड़ों की तरफ जा रहा होता है। इसके बाद हमको एक बूढ़े कपल को दिखाया जाता है जो डाइनिंग टेबल पर बैठकर चाय पी रहे होते हैं। तभी उसका डॉग जोर जोर से भौंकने लगता है और देखते ही देखते उनका घर तेजी से हिलने लगता है, मानो कि भूकंप आ गया हो, जिसके डर से ये दोनों नीचे के तहखाने में छुप जाते हैं। और जब हलचल खत्म हो जाती है तो तहखाने का ढक्कन खोलकर बाहर आते हैं और देखते हैं तो इनका घर किसी ने तोड़ दिया है। अब इस हादसे को जानने के लिए वहां पर नोरा और प्राइम मिनिस्टर का सलाहकार, जिसका नाम एंड्रियास होता है, इन दोनों को भेजा जाता है। वहाँ पर इनकी मुलाकात एक मिलिट्री कैप्टन से होती है जिसका नाम क्रिस होता है और वो इन दोनों को बताता है कि नदी पार करके कोई बड़ी सी चीज आई है और इस घर को तोड़कर गायब हो गया है। वहाँ पर बहुत बड़े पैरों के निशान होते हैं जो तीन किलोमीटर के बाद वो निशान गायब हो गए हैं। पर हैरानी की बात ये है, इतनी बड़ी चीज गायब कैसे हो सकती है। अब नोरा समझ जाती है कि ये वही ट्रोल्स है जो पिताजी कहानी में बताया करते थे। जिसके बाद नोरा और एंड्रियास कैप्टन क्रिस को लेकर अपने पिता के पास जाती है, क्योंकि उसके पिता ट्रोल्स के बारे में बहुत जानते थे। और जब नोरा अपने डैड के पास जाती है तभी वो एक बंदूक लेकर खड़े हो जाते हैं। दरअसल उनको लगा कि शायद कोई पुलिस वाला उन्हें घर से निकालने के लिए आया है, पर नोरा कहती है, पापा मैं आपकी छुटकी हूँ और आपसे कुछ जरूरी बात करनी है। अंदर जाने के बाद नोरा के पिता उन सबको बताते हैं कि आज से कई साल पहले भी पहाड़ों से कोई बड़ी सी चीज निकली थी, परंतु पलक झपकते वो चीज गायब हो गई। मैंने इस सच को साबित करने की कोशिश किया था, लेकिन लोगों ने मुझे पागल खाने भेज दिया। तभी नोरा अपने डैड को उन भयानक पैरों के निशान दिखाती है, जिन्हें देखने के बाद वो तुरंत उस जगह पर जाते हैं जहां पर पैरों के निशान होते हैं। वहां पर उसके पिता एक बड़े से पत्थर पर चढ़कर खेलने लगते हैं, जिसको देखकर एंड्रियास और कैप्टन क्रिस नोरा के ऊपर हंसने लगते हैं। दरअसल उनको पूरी दुनिया पागल समझती है। अब नोरा अपने पिता के पास जाती है और कहती है, यहाँ से चलिए पिताजी, नहीं तो हमारे इज्जत का पूरा कचरा बन जाएगा। तभी नोरा को एक गंदी स्मेल आती है और जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो वहाँ पत्थरों में एक खुली आंख दिखती है, जो कुछ ही वक्त में वो पत्थर एक बड़े राक्षस का रूप ले लेता है। दरअसल ये एक ट्रोल होता है जो अब इंसानों के लिए खतरा बन चुका है, जिसके बाद सभी लोग अपनी जान बचा के वहां से भागने लगते हैं। साथ ही कैप्टन क्रिस उस राक्षस का वीडियो रिकॉर्ड करके मिलिट्री के कैंप में दिखाता है, जिन्हें देखने के बाद सभी ऑफिसर डर जाते हैं। अब नोरा वापस आकर बताती है कि हमें इस क्रिएचर पर थोड़ा research करना होगा, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कहती है जब तक तुम स्टडी करोगी उससे पहले वो राक्षस हमको मार डालेगा और अब इस काम को अंजाम मिलिट्री देगी। जिसके बाद कैप्टन क्रिस अपने साथियों को लेकर उस क्रिएचर को मारने के लिए जाता है, पर नोरा कहती है हम भी तुम्हारे साथ जाना चाहते हैं, परंतु कैप्टन क्रिस को इन लोगों को अपने साथ ले जाने की इजाजत नहीं थी, फिर भी वो अपने रिस्क पर लेकर चला जाता है। अब ये लोग उस जगह पर जाकर छुप जाते हैं जहां से ड्रोल गुजरने वाला होता है, पर कुछ ही वक्त में वो ड्रोल वहां पर आ जाता है, जिसको देखकर सभी फौजी उस पर अटैक कर देते हैं।
अब उस राक्षस को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, जिसके बाद वो कुछ सैनिकों को पकड़कर खा जाता है। तभी नोरा के डैड उस राक्षस के पास जाकर कहते हैं, तुम शांत हो जाओ, हम तुम्हें कुछ नहीं करेंगे। जिसके बाद वो ट्रोल का बच्चा शांत हो जाता है। दरअसल वो इंसानों की भाषा समझता है। तभी कुछ फौजी दोबारा से उस पर हमला कर देते हैं, जिससे वो उनके टैंक को कुचल देता है। साथ ही नोरा के डैड को भी उठाकर दूर फेंक देता है, जिसके बाद ड्रोल वहां से चला जाता है। अब नोरा अपने पिता के पास जाती है और रोने लगती है, क्योंकि उसके पिता अपने जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहे होते हैं। लेकिन वो ऊपर जाने से पहले नोरा से कहते हैं, रॉयल पैलेस और घर, जिसके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। अब नोरा बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है, क्योंकि अब उसका इस दुनिया में कोई नहीं है। अब नोरा अपने पिता का सभी नोट्स को बाहर निकालकर उस पर स्टडी करने लगती है। तभी उसको पता चलता है कि ट्रोल्स को चर्च की घंटियां बुरी लगती थी, इसीलिए वो चर्च के ऊपर हमला किया करते थे। नोरा कैप्टन क्रिस से कहती है, मेरे पास एक तरकीब है जिससे हम उस ट्रोल को काबू कर सकते हैं। नोरा के इस बात पर सभी लोग सहमत हो जाते हैं, जिसके बाद हेलीकॉप्टर पर घंटियां बांधकर उसके चारों तरफ घुमाने लगते हैं, जिससे वो बेकाबू होकर उन पर हमला कर देता है। अब नोरा का यह आइडिया फेल होने पर उसको इस मिशन से निकाल दिया जाता है और कंफर्म किया जाता है कि उस क्रिएचर को मारने के लिए मिसाइल का उपयोग किया जाए, इसलिए वो शहर को खाली करने लगते हैं। अब नोरा बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है कि उस क्रिएचर को कैसे रोका जाए। तभी उसको अपने पिता की बात याद आ जाती है जो मरते वक्त उन्होंने रॉयल पैलेस का नाम लिया था। अब नोरा समझ जाती है कि वो राक्षस कहाँ जाने वाला है, इसलिए वो एंड्रियास को लेकर रॉयल पैलेस पहुंच जाती है, जहां पर उसको राजा का चीफ मिनिस्टर मिलता है। वो नोरा को बताता है कि इस महल के पहले यहाँ पर ट्रोल्स का घर हुआ करता था, पर वो आसपास की चर्च की घंटियों की आवाज सुनकर उन पर हमला कर देते थे, इसीलिए यहाँ के राजा ने उनको मार दिया और उनके एक बच्चे को डोबरा के पहाड़ियों में बंद कर दिया गया ताकि वो उसमें मर जाए। शायद ये वही ट्रोल्स है जो अपने घर वापस आना चाहता है। इसके बाद चीफ मिनिस्टर नोरा को ट्रोल्स का कंकाल दिखाता है और जब नोरा उन हड्डियों पर यूवी टॉर्च की रेज डालती है तो वो पत्थर के बन जाते हैं। तभी नोरा को अपने पिता की कहानी याद आ जाती है, जिसमें तेरह ट्रोल्स घर आते समय सूर्य के रोशनी में आ गए थे, जिसकी वजह से वो पत्थर बन जाते हैं। अब नोरा समझ जाती है कि उस ट्रोल को कैसे रोकना है, इसलिए वो कैप्टन क्रिस को कॉल लगाती है और कहती है, मुझे पता चल गया है कि उस ट्रोल को कैसे हराना है। तुम बहुत सारे यूवी टॉर्च को लेकर एक खुले मैदान में आ जाओ, जिसके बाद नोरा उनमें से एक ट्रोल का खोपड़ी लेकर कैप्टन के पास जाने लगती है। तभी अचानक से वो ट्रोल आ जाता है, जिसे देखकर नोरा का पीछा करने लगता है। अब नोरा उस ट्रोल को अपने पीछे भगाते हुए कैप्टन के पास आ जाती है, जिसके बाद वो सभी यूवी टॉर्च को ऑन कर देते हैं, जिसे ड्रोल पत्थर बनने लगता है। पर नोरा बहुत दयालु होती है, इसलिए वो यूवी टॉर्च को ऑफ कर देती है और कहती है, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो ये लोग तुम्हें मार डालेंगे। पर इससे पहले वो ड्रोल यहाँ से चला जाए तब तक सुबह हो जाती है, जिसके बाद वो ड्रोल सूर्य की रोशनी में जलकर पत्थर बन जाता है और ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दो, ताकि अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।